गुड मार्निंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आज आपको अपने मनी प्लांट से मिलवाते हैं फ्रेंड्स यह में मनी प्लांट है जो मैंने डेर सल पहले लगाया था बहुत छोटा सा प्लांट लेके आया थी नर्सरी से में और अच्छी ग्रोथ हो चुकी है अब इसकी रहे साड़े चार रही और आप देख सकते हैं तो इसके बड़े बड़े पते हैं निकले हुए हम बहुत सारी ब्रांजेज हैं और यह देखए और ज्यादा बड़े गंले में मैंने उसको नहीं लगाया है फ्रेंड्स गंला भी इसका लपक दस लो इंच का है ज्यादा नहीं और जो ये बीच में इसकी कोयर स्टिक है ये भी मैंने खुद ही बनाई हुई है तो देखिए फ्रेंट्स कितने अच्छे से इसकी ग्रोथ हो रही है और अब ये फ्रेंट्स विंडर आ चुकी है और हमारे यहां काफी ठंड पड़ती है कोहरा पड़ता है सब जड़ जाती है लेकिन जो अगर पॉर्ट में तो फ्रेंट्स उनको ठाके ऐसी जगह रख दीजिए जहां पे उनको कोहराना उनके ओपर कोहराना पड़े तो मेरे वाले मनी प्लांट के अभी तक फ्रेंट्स क्रोथ हो रही है देख सकते हैं अब नियू नियू ग्रोथ जो है वो अभी भी हो रही है रुकी नहीं है बस ये कुछ दिन बाद थोड़ी बिलकुल और स्लो हो जाएगी जो नए पत्ते आना बंद हो जाएंगे और वो फरवरी 15-20 परवरी के बाद जो मौसम में गर्माहट होगी तब ये ग्रोथ फिस स्टार्ट हो जाएगी तो निकाल दिया नहीं तो और बुशी था और कुछ पते बड़े हैं कुछ छोटे हैं लेकर जो बड़े हैं वो काफी बड़े बड़े हैं मतलब हाथ से भी बड़े बड़े पते निकलाएं इस पर तो देखें अभी भी हरा भरा है और ये ऐसा ही रहेगा पिछले साल भी मेरा मनी प्लांट के एक भी पता नहीं जड़ा था जैसा था वैसा ही था और जैसे ही गर्मियां आई वैसे ही उसकी ग्रोथ फिर से स्टार्ट हो गई तो विंटर मेन को फिरंस कोहरे से बचाने ठंडी हवाओं से तो मैंने इसे अपने बरामदे में रखा हुआ है तो फिर ये सेव है तो अगर आप भी रख सकते हो तो उठा लीजिए रख दीजिए और नहीं तो फिर तो कोई आप्शन नहीं है पते तो जड़ेंगे फिर इसक कर रहे हैं तो यह देखें वीडियो अच्छा लोगी फ्रेंड्स तो प्लीज लाइक करें मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें हैपी गाड्निंग